नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्ण, राधे राधे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे महिलाओं के 5 भाग्यशाली लक्षण के बारे में। तो दोस्तों, ऐसा कहा जाता है कि किसी भी स्त्री को समझना बहुत ही मुश्किल काम है। सृष्टि रचिता ब्रह्मा जी की नारी एक ऐसी रचना है जिसे वह भी पूरी तरह से समझ नहीं पाए हैं, इसलिए इसके दोष और गुणों का परिणाम लगाना असंभव है। प्राचीन काल से ही कुछ विद्वानों ने स्त्रियों को लेकर कई ग्रंथ लिखे हैं। ऋषियों ने नारी को घर की लक्ष्मी माना है। किसी का भी घर उस स्त्री के श्रृंगार और व्यवहार से ही समझ में आता है। कहा जाता है कि अगर स्त्री घर को स्वर्ग बना सकती है और अगर पथ भ्रष्ट हो जाए तो उसे नरक भी बना देती है। शास्त्रों में स्त्रियों के कई लक्षणों के बारे में भी बताया गया है। कुछ लक्षण स्त्रियों के चरित्रहीन होने की ओर इशारा करते हैं। सामुद्रिक शास्त्र में इंसान के शरीर के अंगों की बनावट के आधार पर उसके स्वभाव और भविष्य के बारे में जाना जा सकता है। अगर किसी स्त्री के शरीर के ये अंग बड़े होते हैं तो वह देवी लक्ष्मी का प्रतिबिंब मानी गई है। तो चलिए दोस्तों, जान लेते हैं कलयुग में स्त्री के 5 भाग्यशाली लक्षण के बारे में। तो दोस्तों, नंबर 1 है कि अगर किसी स्त्री के बाल घने, सीधे और लयदार होते हैं तो ऐसी महिलाएं ज्यादा भाग्यशाली होती हैं। तो ऐसी महिलाओं को जीवन में सुख और ऐश्वर्य मिलता है। वही दोस्तों, नंबर 2 है, गोल चेहरा और चमकदार आंखों वाली महिलाओं को अति दयालु स्वभाव वाली माना जाता है। ऐसी महिलाएं अपने पति के प्रति वफादार होती हैं। दोस्तों, नंबर 3 पर है, महिलाओं का माथा चौड़ा होता है, माथे पर चमक होती है। ऐसी महिलाएं उत्तम भाग्य वाली मानी गई हैं और अपने परिवार का कल्याण करने वाली होती हैं। अब दोस्तों, नंबर 4 पर है, जिन महिलाओं के नाक के पृष्ठ भाग पर तिल होता है, ऐसी महिलाएं काफी भाग्यशाली होती हैं, सुख समृद्धि से जीवन जीती हैं। इन महिलाओं के कारण कुल में सुख समृद्धि आती है। वहीं दोस्तों, नंबर 5 पर है कि महिलाओं के दांत सफेद और एक सीध में होते हैं, ऊपरी 2 दांतों के बीच में गैप होता है, होंठ गुलाबी होते हैं, होंठ पर तिल होते हैं। तो ऐसी महिला सबसे भाग्यशाली मानी गई है। ऐसी महिला पति के साथ पूरे परिवार का ध्यान रखने वाली होती है। मेरे साथियों, आशा है कि आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हर हर महादेव दोस्तों, धन्यवाद।